Hello everyone, this is Amit Pandey, welcome to our platform Doubtnut Learn and Fun. तो कैसे हैं आप लोग बच्चों? आज के इस लेक्चर की हम बात करें तो आज हम एक इंटरेस्टिंग सा चैप्टर करने वाले हैं। आपके civics का चैप्टर है जिसका नाम है power sharing. और power sharing की हम बात करें तो इस चैप्टर, अगर हम देखें, अगर हम एग्जाम के पर्सपेक्टिव से देखें तो ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आइए जानते हैं, और One Shot होने वाला है ये, और जस्ट ट्रस्ट मी कि आपको शुरू से लेकर एंड तक, स्टार्टिंग से एंड तक जो आपको ये लेक्चर देखना है, मैं गारंटी देता हूँ आपको एक एक चीज जो है इस चैप्टर से रिलेटेड क्लियर हो जाएगी। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सो, मैं हमेशा आपको बोलता हूं कि जब भी कोई चैप्टर को शुरू करो तो उसके नाम पे पहले जाओ, उसका नाम जो है, उसका जी, उसका जो आउटलाइन है ना वो क्लियर होनी चाहिए आपको, उसके नाम की जो आउटलाइन है, उसका सार जो है वो क्लियर होना चाहिए। तो अगर मैं बात करूं power sharing की, तो क्या है power sharing? तो यहाँ पे बेसिकली पावर का यूज हो रहा है शेयरिंग का। शेयरिंग मतलब बांटना। यहाँ पर power sharing की बात हो रही है, यानी कि यहाँ पे पावर जो है ना उसको शेयर किया जा रहा है। अब यहाँ पे ना एक सवाल आता है कि पावर शेयर करने से तो कम होती है ना, जैसा आपके पास जो ताकत है और आपके पास जो पावर है उसको जब आप शेयर कर दोगे, चार लोगों में बांट दोगे तो वो कम हो जाएगी। ऐसा होता है क्या? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। तो सबसे पहले यहाँ पर समझने की कोशिश करो, यहाँ पे जो पावर है उसका, उसको किस टर्म में इस्तेमाल किया जा रहा है। पावर जो है यहाँ पर, यहाँ पर पॉलिटिकल टर्म्स में इस्तेमाल हो रहा है। यहाँ पे बॉक्सिंग वाली पावर का इस्तेमाल नहीं हो रहा, ठीक है ना। यहाँ पे पावर को जो है पॉलिटिकल टर्म्स में इस्तेमाल किया जा रहा है। जो हमारी पॉलिटी है, जो हमारा पॉलिटिकल सिस्टम है, स्पेशली हम बात करें अपने इंडिया में या फिर कोई भी ऐसे नेशन में जहां डेमोक्रेसी है, वहां पर पावर्स का कैसे डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है उसकी यहां पर बात करेंगे हम। और यहां पर यह जानने की भी कोशिश करेंगे कि एक जो लाइक डेमोक्रेटिक नेशन है उसमें power sharing इतनी जरूरी क्यों होती है। और आप आगे जानोगे कि एक कोई डेमोक्रेसी जो है ना उसे हम इमेजिन भी नहीं कर सकते without power sharing. Like it's a backbone, like it's a backbone of a democracy, any democratic country, तुम किसी की भी बात कर लो, यहां पर जो power sharing होगी ना वो उसकी बैकबोन होगी। अगर power sharing नहीं है तो वहां पर डेमोक्रेसी का कोई मतलब भी नहीं है, ठीक है। तो इसकी हम बात करने वाले हैं। तो इसको ना सबसे पहले एक एग्जांपल्स के थ्रू समझते हैं, ठीक है। एग्जांपल्स के थ्रू दो तीन दो तीन एग्जांपल्स देखेंगे हम आगे आगे, जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे। दो एग्जांपल तो उसमें आपके बुक में ही दे रखे हैं, बेल्जियम का और श्रीलंका का। एक एग्जांपल मैं अपनी साइड से देता हूं, उससे जो आपको और अच्छे से जो है इसकी आउटलाइन क्लियर हो जाएगी। तो देखो यहां पर थोड़ा सा देखो, हाँ ठीक है ठीक है, चलो तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हाँ तो यहाँ पे थोड़ा सा आते हैं और यहाँ पे थोड़ा सा एक एग्जांपल लेता हूँ मैं, ठीक है। आ, आप हो class 10th में, पेन चेंज कर लूँ, class 10th में हो आप। बेटा मेरी राइटिंग बहुत गंदी है तो थोड़ा राइटिंग को इग्नोर करना, ठीक है। आपके मान लीजिए class 10th में ना आपके सेक्शन में जो सेक्शन ए है, सेक्शन बी है, सेक्शन सी और सेक्शन डी, डी तक सेक्शन आपके पूरे टेंथ में, ठीक है। सेक्शन ए में जो है मान के चलो चालीस बच्चे हैं, सेक्शन बी में पचास बच्चे हैं, सेक्शन सी में पैंतीस बच्चे हैं और सेक्शन डी में जो है साठ बच्चे हैं, ठीक है। तो ये टोटल बच्चे हैं, ठीक है, ये सारे बच्चे A B C D section class tenth का। और आपका जो क्लास टीचर है ना, क्लास टीचर मान के चलो आपके अमित भैया क्लास टीचर है, है ना, अमित भैया आपके क्लास टीचर हैं, और चारों के चारों के मैं मान के चलो यहाँ पे जो चारों क्लासेस है उसके एक ही क्लास टीचर है, ठीक है, अमित भैया। अब आपके अमित भैया ने एक बहुत गलत बात कर दी, क्या बोल दिया इन्होंने, पता क्या किया इन्होंने एक आर नाम के स्टूडेंट को, आर नाम के स्टूडेंट को क्या किया, यहां पर चारों सेक्शन का क्या बना दिया, मॉनिटर बना दिया। और इससे बोला कि इन केस अगर मैं नहीं होता हूं, है ना, अगर मैं एब्सेंस होता हूं, एब्सेंट हूं अगर क्लास में नहीं आया हूं मैं क्लास में, तो जितने भी तुम अफेयर्स हैं वो मैनेज करोगे। मतलब जो मैं देखता हूं और जो भी अफेयर्स मैं देख रहा हूँ, क्लास को मैनेज कर रहा हूँ, एज ए क्लास टीचर का जो भी काम कर रहा हूँ, मैं अटेंडेंस वगैरह लेता हूँ, वो एक्स वाई जेड जो भी काम होगा वो ये बंदा करेगा। और इन केस अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो तुम वो मैनेज करोगे, है ना। जो भी बच्चे काफ़ी ऊधम मचा रहे हैं, शैतान शैतानी दे रहे हैं, है ना, शोर मचा रहे हैं, तो उनके नाम भी जो है ये जो रमेश नाम का लड़का है, आर नाम का जो लड़का है, आर बोलो रमेश बोलो कुछ भी बोलो, आर नाम का लड़का है वो अमित भैया को देगा आपके, ठीक है, रिपोर्ट करेगा। अच्छा, अब यहां पर क्या हुआ, यहां पर जो अगर आप देखोगे तो इस एग्जाम्पल में section A B C D इनकी जो पावर्स है सिर्फ एक इंसान के हाथ में, वो है आर। अब यहां पर आर जो होगा, आर के हाथ में जब एक्सेस पावर है तो उस पावर का मिसयूज भी कर सकता है। और वैसे ही इसने किया, इसने क्या किया कि इसकी जो फ्रेंड्स थे, इसके जो बेस्ट फ्रेंड्स थे एफ आई जे, है ना, एफ आई जे करके मान के चलो, एफ आई जे इसके बेस्ट फ्रेंड्स थे, है ना, और ये सबसे ज्यादा क्या करते थे, सबसे ज्यादा शोर मचाते थे क्लास में। तो इसने अपनी पावर का यूज करके इन तीनों को बचा दिया, है ना, इन तीनों को जो है सेव कर लिया। और ये तीनों अलग अलग सेक्शन से थे, और जिन बच्चों का नाम जाना चाहिए था सर तक, अमित भैया तक, वो गया नहीं, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में होगा ये कि ये जो तीन लोग हैं बच जाएंगे, है ना। अब ऐसे क्या होगा, ऐसे जो section A, section B, section C, section D, उन्हें तो ये चीज दिखेगी ना कि ये पार्शियलिटी कर रहा है। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में जो है यहां पर डिस्प्यूट होने के चांसेस रहेंगे, लड़ाई होने के चांसेस रहेंगे, ठीक है। तो यहां पर क्या है, यहां पर जो है सेंट्रलाइजेशन है पावर का, ठीक है ना। अब मैंने यहां पर एक दूसरा सिनेरियो लेते हैं। दूसरा सिनेरियो क्या है कि मैंने सेक्शन ए से जो है आ, किसी एक एक्स नाम के बंदे को जो है मॉनिटर बना दिया, सेक्शन बी से वाई नाम के, सेक्शन सी से जेड नाम के, और सेक्शन डी से मैंने ए नाम के बंदे को जो है क्या बना दिया, मॉनिटर बना दिया। मैंने अलग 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 जो है यहाँ से सेक्शन से जो है क्या बना दिया, मॉनिटर्स बना दिए, है ना। अब ये अपने क्लास का अफेयर्स को देखेगा, ये अपनी क्लास के जितने भी अफेयर्स हैं उनको मैनेज करेगा, और ये अपने। और मैंने फिर एक चारों का जो है यहाँ पर रमेश को क्या बना दिया, रमेश को मॉनिटर बना दिया, चारों चारों का हेड मॉनिटर। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर होगा ये कि अब मैंने ये भी बोल दिया कि देखो आर जो होगा इसकी अपनी कुछ पावर्स होंगी, और ये चारों जो लोग हैं इनकी अपनी पावर्स होंगी। मतलब ये चार जो लोग हैं अपनी अपनी क्लास में अपनी अपनी क्लास में जो यहाँ पर चीजों को मैनेज करेंगे, और यहाँ पर जो आर होगा ना इनके बीच में जो है इंटरफेयर नहीं करेगा। इनकेस अगर सेक्शन ए में कोई बच्चा शोर मचाता है या कोई प्रॉब्लम होती है तो वो सीधा जो है यहाँ पर अमित भैया को रिपोर्ट करेगा, ना कि आर को। आर क्या करेगा, आर चारों में जो प्रॉब्लम हो, ओवरऑल जो प्रॉब्लम हो रही है वो देखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये, ये यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर जो यहाँ पर डिसेंट्रलाइजेशन हो गया पावर का, यहाँ पर power sharing हो रही है प्रॉपर, है ना। यहाँ पर आ, सबसे ऊपर कौन है भाई, सबसे ऊपर तो आपके अमित भैया हैं, उसके बाद आपके जो आर है, आर है, आर के बाद क्या हुआ, आर के बाद यहाँ पर आप बोल सकते हो यहाँ पर जो ये चारों जो सेक्शंस हैं इसमें जो इंडिविजुअल जो मॉनिटर यहाँ पे इंडिपेंडेंटली अपॉइंट किए गए हैं वो है। तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पे जो है पावर का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, है ना। अब जब यहाँ पे पावर का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया है तो यहाँ पर क्या होगा, अब यहाँ पे सब खुश हैं, है ना। सेक्शन ए का अपना मॉनिटर है, सेक्शन बी का, सेक्शन सी का, सेक्शन डी का, इन तीन चारों सेक्शन के अपने अपने मॉनिटर्स हैं और ये अपने अपनी क्लास को मैनेज कर रहे हैं, और यहाँ पर आर का कोई भी राइट नहीं है कि इनके बीच में इंटरफेयर करे। तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पे power sharing हुई है बेसिकली, है ना। अब यहाँ पर देखोगे ना तो power sharing से क्या हो रहा है, power sharing से यहाँ पर डिस्प्यूट के जो चांसेस है वो कम हो रहे हैं, और यहाँ पर सबको जो है पार्टिसिपेट करने का मौका भी मिल रहा है और किसी के साथ कुछ गलत नहीं हो रहा, ठीक है। तो किसी भी एक डेमोक्रेटिक नेशन के लिए क्या होता है, power sharing जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इसी के बारे में हम चैप्टर में पढ़ेंगे और इसी के बारे में जो हम अलग-अलग एग्जांपल्स के थ्रू जो है समझने की कोशिश करेंगे कि power sharing जो है इतनी जरूरी क्यों हो जाती है। बस power sharing का अगर मैं जनरल टर्म्स में मतलब बताऊं तो यहाँ पर बेसिकली जो सेंटर होता है वो अपनी पावर्स को जो है स्टेट्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करता है, है ना। सेंट्रलाइज नहीं होते, यहाँ पर डिसेंट्रलाइजेशन मेन फीचर होता है कि जितना हो सके उतना जो है पावर्स को डिस्ट्रीब्यूट करो। फॉर एग्जांपल अगर आप इंडिया में देखते हो तो इंडिया में सेंट्रल पे सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट में स्टेट गवर्नमेंट है और लोकल गवर्नमेंट है। लोकल को भी हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। तो यहाँ पर हर जगह हमने ट्राई किया है कि हर एक जो हमारा सेक्शन सोसाइटी का वो पार्टिसिपेट करे जो हमारे पॉलिटिकल फंक्शंस है उसमें, ठीक है। तो I hope आपको इतनी जो चीजें हैं वो बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और यहां पर अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा हम power sharing के बारे में, ठीक है। चलिए, हाँ, so in a democracy all powers does not rest with the any one organ of the government. तो भाई अगर हम बात करें डेमोक्रेसी में तो जो पावर्स होती हैं वो किसी एक, एक ऑर्गन के हाथ में नहीं होती, उसका डिस्ट्रीब्यूशन होता है, है ना। And intelligent sharing of power among legislature, executive and judiciary is very important. अच्छा, अगर हम बात करें, अगर हम हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन पावर की बात, अभी इसके बारे में बात करेंगे, horizontal distribution of power, vertical power. तो बेसिकली आप देखोगे कि यहां पर जो हमारे डेमोक्रेसी उसके भी तीन पिलर्स होते हैं, एक लेजिस्लेचर जो लॉज को बनाता है, एक एग्जीक्यूटिव जो लॉज को इंप्लीमेंट करवाता है, और इन केस उन लॉज को कोई वायलेट करता है तो वो जुडिशरी आ जाती है, है ना। तो इनकी भी अपनी अपनी क्या है पावर्स है, और कोई किसी के बीच में जो है इंटरफेयर नहीं करता, सब पे चेक एंड बैलेंस रहता है बेसिकली, तीनों पे हम बात करें, है ना। तो यहां पर भी काइंड ऑफ एक power sharing देखी गई है, ठीक है ना। तो देखो ये क्या है, ये kind of horizontal distribution, same level पर जो यहाँ पर हमने पावर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है। लेजिस्लेचर के अपने फंक्शंस है, एग्जीक्यूटिव के अपने फंक्शंस है और जुडिशरी के अपने फंक्शंस है। तो यहाँ पर उसी की बात हो रही है, है ना। तो intelligent sharing of power among the legislature, executive and judiciary is very important to the design of democracy. So we start with two stories, Belgium and Sri Lanka. तो श्रीलंका और बेल्जियम से हम स्टार्ट करते हैं, और यहाँ पर बेल्जियम और श्रीलंका को हम पढ़ क्यों रहे हैं बेसिकली, हम अपने इंडिया का भी तो केस ले सकते थे, क्योंकि इंडिया में जो है एक परफेक्ट डेमोक्रेसी देखी जाती है। हम बेसिकली दोनों को कंपेयर करेंगे और दोनों से समझने की कोशिश करेंगे कि पावर को डिस्ट्रीब्यूट करने से ठीक से और पावर को डिस्ट्रीब्यूट ना करने से क्या क्या हो सकता है, क्या क्या उसके डिसएडवांटेजेस हो सकते हैं अगर आप पावर्स को सेंट्रलाइज कर रहे हो, आप किसी एक ऐसे पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ सोसाइटी को इग्नोर कर रहे हो जिसको आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए। तो इन दोनों केसेस से आपको जो है पता लगने वाला है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं बेल्जियम और श्रीलंका की। तो देखो बेल्जियम इज, सबसे पहले बेल्जियम की बात करते हैं। तो बेल्जियम कहाँ है? तो बेल्जियम एक कंट्री है, ये बेसिकली यूरोप का जो कॉन्टिनेंट है वहां पर है। जैसे हम एशिया नाम के कॉन्टिनेंट पर रह रहे हैं, वैसे एक यूरोप है, तो यूरोप में इतना तो पता होगा, बहुत ही बेसिक चीज है ये, ठीक है। तो बेल्जियम एक कंट्री है यूरोप में। तो बेल्जियम एक बहुत स्मॉल कंट्री है भाई। अगर हम देखें तो साइज, अगर हम साइज को कंपेयर करें तो it's equal to the Haryana. Haryana जो है ना, और पॉपुलेशन भी ऑलमोस्ट सेम ही है, ठीक है। तो Belgium is small country in Europe, smaller in area than the state of Haryana, मतलब हरियाणा से भी छोटा है। हरियाणा सोचो कितना छोटा हमारा स्टेट है। It has bordered with France. अच्छा, अब इसके थोड़े नेबरिंग कंट्री है उसको बारे में देख लेते हैं। तो इसका फ्रांस, नीदरलैंड, जर्मनी, लग्जमबर्ग, तो इन चार कंट्रीज के साथ में इसका जो है बॉर्डर ये शेयर करती है, है ना। चार नेबर कंट्रीज हैं इसके। It has a population of a little over one crore, आप बोल सकते हो एक करोड़ या उसके आसपास की जो है इसकी पॉपुलेशन है, about half the population of Haryana, मतलब हरियाणा की पॉपुलेशन से हाफ बेसिकली। तो in terms of population it is half of half population than Haryana, है ना। और एरिया वाइज बात करें हरियाणा से भी थोड़ा छोटा है, ठीक है। तो यहाँ पर वही बात हो रही है, half the population of Haryana. तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आउट ऑफ द हाँ कंट्रीज की टोटल पॉपुलेशन की बात करें, है ना, तो अब थोड़ा सा इनका अगर हम uh, देखेंगे लिंग्विस्टिक टर्म्स में हम बात करें तो बहुत ज्यादा डाइवर्स है इनका, बहुत ज्यादा आप बोल सकते हो काइंड ऑफ एक uh, होता है ना, एक जो कॉम्प्लिकेटेड होता है इनका लिंग्विस्टिक जो पैटर्न है इनका, मतलब जो जैसे लोग भाषा बोल रहे हैं उसका परसेंटेज क्या है एरिया वाइज, वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, उसकी हम बात करते हैं। तो देखो हम बात करें पॉपुलेशन की, तो 59% जो पॉपुलेशन है ये फ्लेमिश रीजन में रहती है। फ्लेमिश एक उनका वहां का इलाका है, रीजन है, एरिया है, वहां रहती है। और ये डच स्पीकिंग है। डच एक लैंग्वेज होती है बेटा, है ना, वैसे नीदरलैंड में बोली जाती है, डचीज बोला जाता है इन्हें, तो ये जो है डच लैंग्वेज जो है बोलते हैं। और बात करें 40% की, 40% जो लोग हैं वो कहां रहते हैं, वो वेलोनिया रीजन में रहते हैं और यहां पर वो फ्रेंच भाषा बोलते हैं। अब यहां पर आप बोलोगे सर एक परसेंट का क्या हुआ, तो एक परसेंट जो लोग हैं वो क्या बोलते हैं, वो जर्मनी बोलते हैं, है ना। तो remaining one percent of the Belgian speaking German, तो यहां पर जो रिमेनिंग वन परसेंट है वो जर्मन स्पीकिंग है, ठीक है। So in the capital city Brussels eighty percent, हाँ, लेकिन अगर हम इनकी कैपिटल की बात करें तो कैपिटल क्या है बेल्जियम की, याद बहुत ही जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, कैपिटल क्या है बेल्जियम की, तो ब्रुसेल्स है। और ब्रुसेल्स की हम बात करें तो ब्रुसेल्स में ये जो डेटा है वो बिल्कुल उल्टा है। ब्रुसेल्स इनकी कैपिटल की स्पेसिफिकली हम बात करें तो वहां पर eighty percent of the population is French speaking and twenty percent of the population Dutch speaking. तो यहां पे अगर हम बात करें कि कैपिटल की, ओवरऑल बात करें कैपिटल को छोड़ के जो दूसरे रीजन है, तो वहां पर जो डच स्पीकिंग है वो काफी ज्यादा है as compare to the French speaking. But if I talk about the capital city, तो कैपिटल सिटी में जो फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन है वो एट्टी परसेंट है अप्रॉक्स, और यहाँ पर 20% जो है डच स्पीकिंग है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा, ये जो मैंने डेटा आपसे शेयर किया है, इनके जो काइंड ऑफ जो लिंग्विस्टिक डेटा है, जो इनका लिंग्विस्टिक स्ट्रक्चर जो है वो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। <clears throat> चलो हाँ, अब बात करें the minority French speaking community was relatively rich and power. अच्छा, ये माइनॉरिटी का मतलब क्या होता है, तो दो चीजें होती हैं, माइनॉरिटी एंड मेजॉरिटी। माइनॉरिटी को बेसिकली हिंदी में हम बोलते हैं अल्पसंख्यक, मतलब जो जिनके नंबर्स बहुत कम है, जो संख्या में कम है, जो नंबर्स में कम है उन्हें माइनॉरिटी बोल देते हैं, और जो नंबर्स में बहुत ज्यादा है उन्हें हम मेजॉरिटी में बोल देते हैं, है ना। तो यहाँ पर देखो तो ओवरऑल अगर हम देखें पूरे बेल्जियम का, तो यहाँ पर जो डच स्पीकिंग, अ, जो पॉपुलेशन है वो थोड़ा सा क्या है, आप बोल सकते हो ये ज्यादा है, है ना। लेकिन हम बात करें, अ, कौन ज्यादा रिच है, कौन ज्यादा प्रॉस्परस है, तो यहाँ पर जो माइनॉरिटी फ्रेंच स्पीकिंग जो लोग हैं ये ज्यादा रिच है और ये ज्यादा प्रॉस्परस है। अब होता है ना कि देखो, अ, ये बेसिकली एक होता है, एक साइकोलॉजी होती है कि जहां पर, अ, 10 गरीब रह रहे हैं, 10 पुअर लोग रह रहे हैं, उसके बीच में एक अगर एक आलीशान सा कोठी बनी हुई है, एक बंगला है, तो, <laughs> तो ऑब्वियसली बात है बाकी के जो 10 लोग हैं वो आपसे जलेंगे, है ना। बुरा लगता है, ऑब्वियसली बात है, बुरा लगेगा, क्यों ना बुरा लगे। यहाँ तो वही वो जो अमीर इंसान है वो एक ऐसी जगह पर है जहां पर सारे अमीर हैं। तो अब होता क्या था यहाँ पे बेसिकली वही है कि जो ये डच स्पीकिंग पॉपुलेशन थी ना, उसे ये चीज अच्छी नहीं लगती थी कि ये जो फ्रेंच लोग हैं कम है पॉपुलेशन में, फिर भी हमसे ज्यादा रिच है, हमसे ज्यादा प्रॉस्परस है। तो यहाँ पर ये काइंड ऑफ एक कॉन्फ्लिक्ट का कारण बन जाएगा बेल्जियम में, उसी की बात हो रही है, है ना। The minority French speaking community was relatively rich and powerful, so this was resented by the Dutch speaking community. तो ये चीज जो है ना उन्हें पसंद नहीं आई बेसिकली, है ना। Who got the benefit of economic development and educational much later. तो यहाँ पर बेसिकली क्या हुआ, यहाँ पर जो डच स्पीकिंग, uh, नेशन जो है, डच स्पीकिंग कंट्री जो है, नेशन ही सॉरी कंट्री जो, uh, डच, uh, डच स्पीकिंग पॉपुलेशन जो है, इनको जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स हैं जो है ना, और जो इनकी, uh, जो एजुकेशन, uh, जो काइंड ऑफ जो एजुकेशन डेवलपमेंट जो है, इन्हें काफी बाद में मिले। ताकि, uh, ता, हुआ क्या बेसिकली, uh, स्टार्टिंग में क्या था कि डच जो थे वो थोड़े से बैकवर्ड थे, है ना, और इनको जो चीजें मिलनी शुरू हुई है ना वो थोड़े से लेट हुई है शुरू। और ये जो चीज है फ्रेंच वालों को, फ्रेंच दो फ्रेंच, फ्रेंच जो लोग थे बेसिकली वो काइंड ऑफ फ्रांस से माइग्रेट, क्योंकि देखो चार इसके नेबर्स हैं, है ना, डच कहां से आगे होंगे, नीदरलैंड से आगे होंगे, फ्रेंच वाले फ्रांस से आगे होंगे, फ्रेंच, फ्रांस में जो है पहले से बहुत ज्यादा डेवलपमेंट हो चुका होगा, है ना। तो यहाँ पे जो एजुकेशनल बेनिफिट्स है और जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स जो बेनिफिट्स जो है बेसिकली इन्हें थोड़े से बाद में मिलने शुरू हुए हैं। और इस बात से क्या है, इस बात से जो डच, डच स्पीकिंग जो, अ, पॉपुलेशन है वो थोड़ी सी नाराज है, है ना। और थोड़ा सा होता है ना एक जो <coughs> जलन वाली भावना आ जाती है, तो वो किसके अंदर है, थोड़ा सा डच वालों के अंदर है, ठीक है। <clears throat> This led to the tension between the Dutch speaking and French speaking. तो यहाँ पर थोड़ा सा टेंशन कॉन्फ्लिक्ट का जो है यहाँ पर माहौल बन जाता है किसके बीच में, डच स्पीकिंग और फ्रेंच स्पीकिंग। अच्छा, अब यहाँ पर क्या होगा देखो, अब होता है ना कि सारी जो चीजें होती हैं गवर्नमेंट के हाथ में होती है, आपका गवर्नमेंट जो है उस चीज पे कैसे रिएक्ट करती है। तो वही तो हम पढ़ रहे हैं बेसिकली कि बेल्जियम में क्या हुआ और श्रीलंका में क्या हुआ, दोनों गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ने कैसे कैसे रिएक्ट किया वो हम पढ़ेंगे, है ना। तो देखो, this led to the tension between the Dutch speaking and French speaking.
Community during the 1950s and 1960s. तो 1950s में और 1960s में इन दोनों कम्युनिटीज के बीच में काफी टेंशन रहती है। The tension between the two communities was more acute in Brussels. Brussels presented special problem. तो बेसिकली यहाँ पर क्या, यहाँ पे जो प्रॉब्लम थी कहाँ ज्यादा दिखती थी? ब्रुसेल्स में ज्यादा दिखती थी। ब्रुसेल्स में क्यों ज्यादा दिखती थी? तो आपको जस्ट मैंने अभी बताया कि ब्रुसेल्स में फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन ज्यादा है और डच स्पीकिंग कम है, और ओवरऑल रीजन में डच स्पीकिंग ज्यादा है। तो यहाँ पर ये ब्रुसेल्स में जो है इसकी, इनकी जो कैपिटल सिटी है वहां पे जो प्रॉब्लम जो है ज्यादा देखी जा रही थी इन दोनों कम्युनिटीज के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स और टेंशन। ठीक है, चलिए अब देखो यहाँ पर ना थोड़ी सी हमारी स्टोरी जो है वो थोड़ी सी रुक गई है। अब देखो थोड़ा सा आप मैप देख लोगे तो ये देखो ये जो, अ, रेड कलर का है ये वैलोन रीजन है, है ना, और, अ, फ्लैमिश कौन सा है तो येलो वाला है, ठीक है, और यहाँ पे ये जो पॉपुलेशन का है ऐसा कुछ वहां पे, और हाँ ये जो आप देख रहे हो ना ये वाला साइड से लाइनिंग वाला जो पोर्शन देख रहे हो यहाँ पर ये जर्मन स्पीकिंग है, है ना, जर्मन स्पीकिंग। तो आप आई होप आपको क्लियर हो गया होगा इतना, ठीक है। So the Dutch speaking people constituted a majority in the country but a minority in the capital. अब यहाँ पे देखो है ना, यहाँ पे वही सीन है, तभी तो यहाँ पे ब्रुसेल्स में टेंशन ज्यादा देखी जा रही थी। क्यों? क्योंकि जो डच स्पीकिंग है ना वो मेजोरिटी है ओवरऑल कंट्री में, लेकिन if we talk about the capital city तो यहाँ पर ये माइनॉरिटी की तरह रह रहे हैं। कैपिटल सिटी में तो भाई फ्रेंच स्पीकिंग ज्यादा है ना, तो यहाँ पे इसलिए टेंशन जो है इस रीजन में जो है बनी हुई थी। आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं श्रीलंका की। अब जो हमारी स्टोरी है ना थोड़ी रुक गई है, अब इसका कंक्लूजन जो है ना एंड में देखेंगे हम कि भाई बेल्जियम में क्या हुआ, वो हमने अभी उसका कंक्लूजन नहीं निकला अभी, बस हमने स्टोरी देखी है, उनका डेटा देखा है। अब यही डेटा की हम बात करेंगे श्रीलंका के केस में, है ना। श्रीलंका कहाँ है तो भाई इंडिया के, अब, अब वैसे साउथ, साउथ एशिया में आता है और इंडिया के भी साउथ में है, और इंडिया का नेबरिंग कंट्री है। थोड़ा सा हम, अ, बॉर्डर शेयर करते हैं, border share in the sense वो जो, अ, अ, समुद्री कोस्टल जो, अ, बॉर्डर्स बेसिकली वो शेयर करते हैं हम। अ, ठीक है, अब बात कर लेते हैं, let us compare this to the situation in another country Sri Lanka. Sri Lanka is an island nation, तो एक काइंड ऑफ एक आइलैंड नेशन है, just a few kilometre off the southern coast of Tamil Nadu. हाँ, तो तमिलनाडु जो है ना, यानी कि जो तमिलनाडु जो है ये वाला, ये तमिलनाडु है, ये, ये है ना, तो यहाँ पर फ्यू किलोमीटर, शायद, शायद 48 किलोमीटर, अ, 50 किलोमीटर दूर है, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, ये इतने दूर है। It has about two, two crore population, uh, about the same as in the Haryana. तो मतलब जितनी पॉपुलेशन हरियाणा की है, जैसे बेल्जियम की पॉपुलेशन 1 करोड़ थी, है ना, which is half the population of Haryana, लेकिन हरियाणा की पॉपुलेशन के बराबर जो है इनका क्या है, इनकी पॉपुलेशन है 2 करोड़ पॉपुलेशन है। ठीक है, चलिए <clears throat> आगे बढ़ लेते हैं। श्रीलंका की हम बात करें, यहाँ पर भी अगर हम बात करें लिंग्विस्टिक टर्म्स की, मतलब जो लोग भाषा बोलते हैं उस टर्म में भी काफी डाइवर्सिटी है और वो भी काफी कॉम्प्लिकेटेड है, है ना, डाइवर्स पॉपुलेशन है। The major, uh, social groups are Sinhala speaker. तो बेसिकली जो सिन्हाला स्पीकर, सिन्हाला बेटे बेसिकली एक लैंग्वेज है जो बोली जाती है श्रीलंका में, है ना। तो बेसिकली 74%, अ, देखो ये जो डेटा है ना एग्जैक्ट कभी नहीं होता, 74-75% होता है। आपकी बुक में 74% दे रखा होगा, कोई कोई बुक में 75% दे रखा है। तो ये जो 74% क्या है भाई, सिन्हाला स्पीकिंग पॉपुलेशन है। और हम बात करें तमिल स्पीकर्स की, जो तमिल है, है ना, तमिल स्पीकर्स की हम बात करें तो 18% जो है ये तमिल स्पीकर्स है। और हाँ, अगर हम इन तमिल स्पीकर्स की भी बात करें तो उसमें भी थोड़ा सा अलग-अलग है। एक है इंडियन तमिल जो इंडिया से माइग्रेट कर गए हैं, जिनके फोर फादर जो थे इंडिया से माइग्रेट कर गए थे, तो वो भाई बेसिकली वो सदर्न पार्ट में तमिल, जैसे तमिलनाडु में तमिल बोली जाती है ना, तो भाई तमिल तो नेबरिंग है ना, मैंने बोला ना कि पास का तो जो पास के जो रीजन होते हैं उनका असर तो पड़ता है। जैसे हम बात करें अभी बेल्जियम की, तो बेल्जियम में जो नीदरलैंड था, नीदरलैंड में डच भाषा बोली जाती है, फ्रांस, तो ये सारे नेबरिंग कंट्री थे, तो बीच में जो बेल्जियम था तो उसमें वही सारी भाषाएँ तो बोली जा रही थी ना जो उनकी नेबरिंग कंट्रीज में बोली जा रही है। तो यहाँ पर वही है कि जो तमिल है, नीचे तमिलनाडु है, यहाँ पे तमिल भाषा बोली जाती है, तो यहाँ पर तमिल भी दो तरह के हैं, एक तो वहाँ पे जो नेटिव पॉपुलेशन है वो तमिल बोलती है, और दूसरे हैं जो इंडियन तमिल है, जिनके फोर फादर जो है थे कभी आके जो है यहाँ पर, अ, माइग्रेट कर गए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये कुछ ऐसा सीन था यहाँ पर, है ना। Among the Tamils there are two, uh, sub groups, है ना। तमिल्स के भी दो सब ग्रुप है, एक तो भाई, uh, तमिल नेटिव है, नेटिव तमिल जो है, नेटिव, नेटिव तमिल का मतलब क्या हो गया, यहाँ के जो मूल निवासी जो है वहां पे जो स्टार्टिंग से रह रहे हैं, है ना। तो ये बेसिकली कितना थे, ये थर्टीन परसेंट थे, है ना, श्रीलंका, जिस, जिन्हें हम श्रीलंकन तमिल बोलते थे, और एक थे इंडियन तमिल, है ना। द रास्ट रेस्ट यानी कि कितना हो गया ये, अ, एक दो तीन चार पांच, पांच परसेंट, है ना, एटीन परसेंट था ना टोटल, थर्टीन परसेंट तो श्रीलंकन तमिल है और फाइव परसेंट जो है ये इंडियन तमिल है, इंडियन तमिल से। The rest whose forefather came from the India as a plantation worker. तो भाई, अ, जैसे आपको पता होगा ये जो श्रीलंका हो गया, इंडिया हो गया, सब कॉलोनी थे, तो इनके जो फोर फादर, इनके जो दादा परदादा होंगे वो एज अ, अ, वर्कर्स यहाँ पे जो प्लांटेशन वर्कर्स के रूप में आए होंगे यहाँ पर, और वो यहाँ पे जाके उन्होंने अपना घर बना लिया, ठीक है। तो यहाँ पर आके बस गए वो, तो यहाँ पर इंडियन तमिल बोला गया उन्हें। तो रेस्ट ऑफ द फाइव परसेंट क्या है, इंडियन तमिल से। So as you can see from the map, Sri Lanka Tamils are, Sri Lankan Tamils are concentrated in the northern and the east of the country. तो भाई अगर हम बात करें, किसकी बात करें हम, श्रीलंकन तमिल्स की। श्रीलंकन तमिल्स की हम बात करें तो ये, अ, <clears throat> नॉर्थ और ईस्ट साइड में है ज्यादा। तो ये नॉर्थ और ईस्ट, ये देखो श्रीलंकन तमिल जो है, ये देखो ये नॉर्थ नॉर्दर्न पार्ट है, है ना। नॉर्थ, नॉर्थ डायरेक्शंस के बारे में पता है ना आपको, देखो ऊपर हमेशा नॉर्थ, नीचे साउथ, और ईस्ट, अ, ईस्ट से हमेशा क्या होता है, हमारा सनराइज करता है, तो ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया। तो नदर्न साइड में आप देखोगे, नदर्न और ईस्टर्न साइड में, नदर्न और ईस्टर्न साइड में कौन है, तो श्रीलंकन तमिल है, नदर्न और, और ईस्टर्न साइड में श्रीलंकन तमिल, ठीक है। <clears throat> अब यहां पर देखो, अब यहां इसका भी रीजन है, क्यों, क्योंकि देखो इधर इंडिया है, इधर तो ऊपर तो इंडिया है ना, इनके नॉर्थ में तो इंडिया है, और जब नॉर्थ में इंडिया है तो यहां पे आके वो इसके पास ही तो बसेंगे ना, नीचे क्यों जाएंगे वो, ठीक है ना। तो हर चीज का लॉजिक होता है, है ना। तो यहाँ पर भैया as you can see from the map, Sri Lanka Tamil, Sri Lankan Tamils are concentrated in the northern and east of the country. तो भाई यहाँ पे बेसिकली इन्हें इंडियन तमिल बोला गया, जो रेस्ट ऑफ द फाइव परसेंट थे इन्हें इंडियन तमिल बोला गया, और बाकी के जो थे उन्हें श्रीलंकन तमिल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Most of the Sinhala speaking people are Buddhist while most of the Tamils are Hindus और मुस्लिम। अब यहाँ पर थोड़ा सा रिलीजन में जाए हम थोड़ा सा कि, अ, अभी तक हम किसमें थे, अभी तक हम लिंग्विस्टिक बेसिस पे, भाषा के आधार पर जज कर रहे हैं, और अभी हम इनके जो एथनिक ग्रुप्स हैं इनको हम अगर रिलीजन के बेसिस पे देखें तो यहाँ पर जो सेवेंटी फोर परसेंट जो सिन्हालास पॉपुलेशन है उसमें ज्यादातर नाइनटी एट, नाइनटी नाइन परसेंट जो लोग हैं वो बुद्धिज्म को फॉलो करते हैं, बुद्धिस्ट हैं वो, है ना, बुद्धिज्म जो रिलीजन होता है उसे फॉलो करते हैं। If I talk about the Tamil language, Tamil speaking population की हम बात करें तो उसमें हिंदूज और मुस्लिम दोनों आ जाते हैं, है ना। और यहाँ पर हम बात करें सेवन परसेंट क्रिश्चियंस भी रहते हैं, सेवन परसेंट क्रिश्चियंस भी रहते हैं, तो ये याद कर लेना। So there are about seven percent Christians who are both Tamil and Sinhala. तो यहाँ पर कुछ जो पॉपुलेशन है उसमें तमिल स्पीकिंग और सिन्हाला स्पीकिंग है। अब आप पूरा कैलकुलेट करोगे तो आप बोलोगे सर एक परसेंट क्या है, तो एक परसेंट जो अदर लैंग्वेजेस है वो बोलते हैं। अभी आप कैलकुलेट करोगे ना, आपके मन में हमेशा एक क्वेश्चन आता है सर वो जो वन परसेंट है वो, वो क्या बोलते हैं, तो वो बेटा मल्टीपल लैंग्वेज और भी कई सारी लैंग्वेजेस होती है ना, इंग्लिश वगैरह हो गई और भी कई सारी लैंग्वेजेस होंगी, तो उन्हें वो बोलते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Just imagine what could happen in the situation like this. In Belgium, the Dutch community could take advantage of its numeric major-, majority. This could lead to a very messy partition of the country. Both the sides, uh, would claim control over the Brussels. अब सुनो यहाँ पर थोड़ा सा सुनो। अब यहाँ पर ना हम देखो हमने दोनों सिचुएशन देख ली है और उसका कोई कंक्लूजन नहीं निकाला। अगर अपना थोड़ा सा ऑब्जर्व किया हो स्टार्टिंग से, अगर आप लेक्चर को देख रहे हो तो अभी हमने कोई कंक्लूजन निकाला नहीं है ना, हमने बेल्जियम के केस में कोई कंक्लूजन निकाला और ना ही हमने कोई अ, श्रीलंका के केस में कोई भी कंक्लूजन निकाला है। अब हम कंक्लूजन निकालेंगे कि भाई अब अगर हम सिचुएशन को देखें, अगर हम बा-, बात करें बेल्जियम की, तो बेल्जियम में अगर हम डच लोगों की बात करें, डच कम्युनिटी क्या है, मेजोरिटी में है, तो वो इस चीज का फायदा उठा सकती है, like they can take advantage, advantage of this, ठीक है। क्यों? क्योंकि भाई उनकी जो पॉपुलेशन है वो मेजोरिटी में है, है ना, और वो जो कैपिटल है बेसिकली उस पर कंट्रोल भी कर सकते हैं और यहाँ पे पार्टीशन भी हो सकता है बेल्जियम का, अगर सिचुएशन ज्यादा जो है वर्स हो जाती है तो, है ना, ये हो सकता है, ठीक है। और <clears throat> श्रीलंका की हम बात करें तो सिन्हालास कम्युनिटी जो है enjoyed even a bigger majority. भाई सिन्हालास तो बहुत ज्यादा है, सेवेंटी फोर परसेंट है ना, तो ये तो बहुत ज्यादा बड़ी मेजोरिटी में है, है ना, and could impose its, uh, its will on the entire country. तो ये अपना जो विल है, अपनी जो मनमर्जी जो है वो पूरे कंट्री पे जो इंपोज कर सकते हैं। और यहाँ पर जो, uh, शायद जो तमिल्स है उनकी जो डिमांड्स है उन्हें इग्नोर भी किया जाएगा, उसको एक अलग ही टर्म देते हैं, मेजोरिटिज्म, बहुसंख्यकवाद से हिंदी में बोलते हैं, ठीक है। Now let's look at the what happened in the both. अब यहाँ पर थोड़ा सा हम देखते हैं कि क्या क्या हुआ दोनों के केसेस में, क्या क्या हुआ, बेल्जियम ने क्या समझदारी दिखाई और यहाँ पर जो, अ, श्रीलंका है इसने क्या समझदारी नहीं दिखाई, उसकी हम बात कर लेते हैं। तो है ना, तो यहाँ पर थोड़ा सा हम पहले श्रीलंका की बात कर लेते हैं। इसको हम बोलते हैं मेजोरिटेरियनिज्म, है ना। ये बेसिकली एक आइडियोलॉजी होती है, जिस, जिस भी शब्द, कोई भी अगर वर्ड है ना उसके एंड में अगर, अ, ऐसा लग जाता है ना तो वो काइंड ऑफ एक आइडियोलॉजी बन जाती है, है ना। आइडियोलॉजी मतलब एक विचारधारा। तो यहाँ पर देखो मेजोरिटी, देखो जो मेजोरिटेरिज्म जो शब्द है ये कहाँ से आया है, मेजोरिटी से आया है ना। तो मेजोरिटी का मतलब क्या होता है, जिनके नंबर्स बहुत ज्यादा है, those who are more in numbers. तो यहाँ पर नंबर्स में कौन ज्यादा थे, सिन्हालास थे। और यहाँ पर जब I S M लगा देते हैं ना बेसिकली, तो एक काइंड ऑफ एक विचारधारा बन गई। यानी कि यहाँ पे इसका मतलब क्या होता है कि एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें जो मेजोरिटी वाले लोग होते हैं ना वो माइनॉरिटी के जो राइट्स होते हैं उनको इग्नोर करते हैं या फिर उन्हें ऑप्रेस करते हैं और उनको उनके राइट्स को जो है थोड़ा सा इग्नोर कर दिया जाता है, साइड कर दिया जाता है और सिर्फ अपनी ही अपनी जो है सुनी जाती है। तो ऐसी सिचुएशन को हम बोल देते हैं मेजोरिटिज्म।
इसकी थोड़ी डेफिनेशन देख लेते हैं। तो a belief that the majority community should be able to rule a country, मतलब यहाँ पे एक बिलीफ होता है कि जो सिर्फ जो मेजॉरिटी में है, जिनकी नंबर ज्यादा है, वो क्या करेंगे, कंट्री को रूल करेंगे, in which, whichever way it wants by disregarding, है ना। यहाँ पे क्या किया जाएगा, यहाँ पे जो माइनॉरिटीज है उनकी डिमांड्स को जो है डिसरिगार्ड किया जाएगा, है ना, disregarding the wishes and needs of the minority, है ना। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम जो है यहाँ पर जो माइनॉरिटीज हैं इनकी जो विशेज हैं, इनकी जो डिमांड्स हैं, इनकी जो राइट्स हैं, उनको हम क्या करेंगे, डिसरिगार्ड करेंगे। तो ऐसी सिचुएशन को, ऐसे बिलीफ को हम क्या बोल देते हैं, तो इस बिलीफ को हम मेजोरिटेरिज्म बोल देते हैं। इसे हिंदी में हम बहुसंख्यकवाद बोलते हैं, ठीक है। तो ये सिचुएशन थी। अब यहाँ पर इन्होंने ये सिचुएशन कैसे आई, इन्होंने कुछ क्यों नहीं किया, अब देखते हैं उसको। अब हुआ क्या, देखो यहाँ पर जो श्रीलंका था उसको जो है 1948 में जो है आजाद हो जाता है, इंडिपेंडेंस मिल जाती है। इनकेस अगर आप ये डेट को भूल जाओ और इनकेस अगर ये एग्जाम में आ जाती है तो आपको ये याद करना है कि इंडिया कब आजाद हुआ था। इंडिया 1947 में, ये तो सबको पता होगा, उसके ठीक एक साल बाद जो है ये आजाद हो गए थे। तो इनकेस अगर आप भूल जाते हो तो ऐसे आपको डेट याद कर लेनी है। The leaders of the Sinhalese community sought to uh, secure dominance over the government by virtue of their majority. अब ऑब्वियसली बात है क्योंकि uh, जहां पर कोई भी होता है ना, एक स्पेसिफिक कम्युनिटी जीत जाती है, वो मेजॉरिटी में होती है, तो उसका ही कोई इंसान जो होता है, उसकी जो पार्टी होती है वो डोमिनेट करती है, वही सरकार, वही सरकार बनाती है, वही गवर्नमेंट बनाती है। तो यहाँ पर ऑब्वियसली बात है, जब यहाँ पर सरकार बनी, यहाँ पे गवर्नमेंट बनी, तो किसकी बनेगी, तो सिन्हाला स्पीकिंग, है ना। तो यहाँ पर उनकी सरकार बनती है, सिन्हालास कम्युनिटी की जो है सरकार बन जाती है, गवर्नमेंट बन जाती है। तो यहाँ पर हुआ क्या, तो यहाँ पे as a result democratically elected government adopted a series of majoritarian measures to establish Sinhala supremacy. अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो एक काइंड ऑफ जो एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थी, मतलब इनके चुनाव हुए थे। अब ऑब्वियसली बात है 74% पॉपुलेशन सिन्हालास कम्युनिटी की है, तो कोई ऐस, एक ऐसी ही पार्टी जीतेगी जो सिन्हालास <clears throat> सिन्हाला कम्युनिटी से बिलोंग करती हो, तो उन्हें तो वोट मिल गए, जीत भी गई। तो ये जो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट थी ना, इसने क्या किया, इसने जो है ये प्रैक्टिस करना शुरू कर दिया, जिसको हमने अभी अभी पढ़ा है मेजोरिटी। इसका मतलब क्या हुआ कि काइंड ऑफ अपनी सुपरमेसी जो है स्टैब्लिश करनी शुरू कर दी ओवर तमिल्स। उन्होंने तमिल्स की डिमांड्स को जो है डिसरिगार्ड किया, है ना। तो यहाँ पे 1956 में जो है इन्होंने एक एक्ट पास किया, सबसे पहले जो कंट्रोवर्सी हुई है ना, इन्होंने 1956 में एक एक्ट पास किया और यहाँ पर जो है सिन्हाला को, सिन्हाला को जो है यहाँ पर एक ऑफिशियल लैंग्वेज जो है सिर्फ सिन्हाला को, ओनली सिन्हाला, है ना। तो यहाँ पर सिर्फ सिन्हाला को जो है ओनली ऑफिशियल लैंग्वेज जो है यहाँ पर घोषित किया है और यहाँ पर डिसरिगार्डिंग द तमिल, तमिल्स को बिल्कुल डिसरिगार्ड किया गया। अब सोचो अपने इंडिया की देखते हैं, अब इंडिया का कितना अच्छा सिस्टम है। इंडिया में कोई भी पर्टिकुलर एक जो है ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है। इंडिया का ना तो कोई भी नेशनल लैंग्वेज है, ना तो कोई एक पर्टिकुलर ऑफिशियल लैंग्वेज है। हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके जो आर्टिकल, आर्टिकल जो है बेसिकली 22, हाँ 22 जो है शेड्यूल लैंग्वेजेस है, 22। तो 22 शेड्यूल लैंग्वेजेस है इंक्लूडिंग हिंदी। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर हमने सबको जो है बराबर बराबर रेस्पेक्ट दी है, उनकी जो लैंग्वेजेस है, तो उनको हमने 22 जो है शेड्यूल लैंग्वेजेस है, आर्टिकल 7 है शायद, हाँ देख लेना थोड़ा, हाँ। तो यहाँ पर 22 जो है शेड्यूल लैंग्वेजेस है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की हम बात करें।
लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है सिर्फ सिन्हाला को ही जहां पर जो है एक, अ, एकमात्र जो ऑफिशियल राजभाषा जो है उसका दर्जा दिया। तो यहाँ पे ऑब्वियसली बात है तमिल्स को जो है, अ, गुस्सा आएगा। अब एक बात बताओ, जैसे होता है ना स्कूल में टीचर्स होते हैं, एक कोई टीचर होता है किसी एक बच्चे के लिए पार्शियल होता है और किसी एक के लिए इम्पार्शियल होता है, है ना। उसको जो है उसकी वो जो शैतानी दे रहा है वो, अ, जैसे कोई भी डाउट होता है उसको बहुत अच्छे से आंसर मिल जाता है, होता है स्कूल में कभी कभी होता है। तो वही जो सेम चीज़ आपके साथ हो रही है, आपकी डिमांड्स को इग्नोर किया जा रहा है, आपको सर इग्नोर कर रहे हैं, आपको ठीक से जवाब भी नहीं दे रहे, आपसे ठीक से बात भी नहीं कर रहे, तो आपको ऑब्वियसली बात है बुरा लगेगा, है ना। तो यहाँ पर वही हुआ कि जो तमिल से ऑब्वियसली बात है उन्हें खराब लगेगा। द हाँ, यहाँ पे फिर भी अब ये यहाँ तक तो फिर भी ठीक था। The government followed up, uh, preferential policies that favor Sinhala's applicants for university position and government jobs. अब यहाँ पर जो यूनिवर्सिटी पोजीशन जो थी और जो गवर्नमेंट जॉब्स थी, यहाँ पर जो है सिन्हाला स्पीकिंग पॉपुलेशन को जो है प्रेफरेंस मिली। अब यहाँ पर सोच लो, अब देखो ये तो बहुत अंदर तक आ गया ना, ये तो बहुत डीप में चला गया, ठीक है। A new constitution stipulated that the state shall protect and foster Buddhism. अब यहाँ पर जो नए जो है जो कॉन्स्टिट्यूशन के जो रूल्स रेगुलेशंस आते हैं उसमें जो है यहाँ पर जो बुद्धिज्म जो है इसको जो है एक होता है ना एक जो एक सिर्फ एक पर्टिकुलर कम्युनिटी पे ध्यान दे रहे हो आप, तो यहाँ पे बुद्धिज्म को यहाँ पर क्या किया जाएगा, प्रोटेक्ट किया जाएगा, उनके राइट्स को ध्यान में रखा जाएगा। तो ये सारी जो पॉलिसीज है वो गवर्न-, गवर्नमेंट ने जो है अपनानी शुरू कर दी। अब ऑब्वियसली बात है क्या होगा भाई, लड़ाई होगी, है ना। मैंने एग्जाम्पल दिया था ना आपको स्टार्टिंग में, तो उसमें क्या बताया था मैंने कि ये नहीं होना चाहिए बेसिकली, है ना। इससे क्या होगा, इससे जो है सेक्शन के बीच में लड़ाई होगी ए बी सी डी में। तो यहां पर वही हुआ, यहां पर जो तमिल्स थे आप क्या करेंगे भाई, अपनी डिमांड्स करेंगे, है ना। <clears throat> All these governments measures coming one after the other gradually increase the feeling of alienation among the Sri Lankan Tamils. तो एलियनेशन क्या होती है, एलियनेशन एक वैसी फीलिंग होती है, होता है ना कि, अ, आपका कोई है ही नहीं अपना, आपको काइंड ऑफ एक एलियन वाली फील आ रही है। जैसे आप किसी भी, अ, दूसरी कंट्री में जाते हो, आपको अपना कोई इंडियंस नहीं मिलेगा, तो काइंड ऑफ एलियनेशन वाली फीलिंग आएगी कि आपका कोई अपना है ही नहीं। तो यहाँ पर वो जो श्रीलंकन तमिल्स थे वो काइंड ऑफ एक एलियनेट फील कर रहे थे। They felt that none of the major political parties led by the Buddhist Sinhalese leaders was sensitive to the language and the culture. तो भाई यहाँ पर क्या हुआ, ये यहाँ पर उन्हें क्या ऐसा लगा, ऑब्वियसली बात है उन्हें ऐसा लगा कि जो पॉलिटिकल पार्टी जो है ना, ये जो इलेक्ट होके आई है, है ना, जो कि बुद्धिस्ट सिन्हालास के द्वारा चलाई जा रही है, वो सिर्फ जो वो काइंड ऑफ आप बोल सकते हो कि लैंग्वेज को लेके और कल्चर को लेकर बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, है ना। <clears throat> और यहाँ पर ये सिर्फ अपनी ही लैंग्वेज और अपने ही कल्चर को जो है ध्यान दे रहे हैं, डिसरिगार्डिंग आवर कल्चर, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर हुआ क्या, सुनो, हम्म, हम्म, कहाँ आ गया हम? हाँ चलो, हाँ तो Sri Lankan Tamils launch the parties and struggle for the recognising the Tamils as an official language. तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर, यहाँ पर उन्होंने स्ट्रगल शुरू कर दिया। अब ऑब्वियसली बात है प्रोटेस्ट तो होंगे। अब इन्होंने, इनकी मांग थी कि तमिल को जो है एज अ, जैसे आपने, अ, सिन्हाला को ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर किया है, वैसे ही तमिल को जो है आप एक ऑफिशियल लैंग्वेज जो है डिक्लेयर कर दो, है ना। और यहाँ पे क्या हुआ, <clears throat> और हाँ यहाँ पे जो भी गवर्नमेंट जॉब्स हैं, जो भी यूनिवर्सिटीज वगैरह जो है, उनमें जो है इन्हें इक्वल अपॉर्चुनिटी भी मिलनी चाहिए। But their demands for more autonomy to provinces populated by the Tamils was, uh, repeatedly denied. तो हाँ, और इन्होंने एक डिमांड और की कि इन्हें जो है ना, जो जहां पर तमिल पॉपुलेशन ज्यादा है वहां पे इन्हें क्या चाहिए, ऑटोनॉमी चाहिए। ऑटोनॉमी क्या होता है कि आप अपने हिसाब से जो है उस जगह पे जो है रूल्स रेगुलेशन जो है चला सकते हो, उस जगह को जो है एडमिनिस्टर कर सकते हो, तो उसे बोलते हैं ऑटोनॉमी, ठीक है। स्वायत्त, अ, स्वायत्तता बोलते हैं इसे हिंदी में।
तो यहाँ पर इनकी जो ये जो डिमांड थी इन सबको जो है डिनाई किया गया, ठीक है। अब भाई नाइनटीन एटीज, नाइनटीन एटीज तक आते आते several political organisation were form demanding an independent Tamil Eelam. अब यहाँ पर इन्होंने क्या किया, फिर जब स्टार्टिंग में मांगे नहीं मानी गई तो बाद में बहुत सारी जो पार्टीज थी तमिल पार्टीज, इन्होंने तमिल ईलम की मांग की। तमिल ईलम क्या होता है, एक सेपरेट नेशन बनाना चाहते थे ये तमिल्स का, श्रीलंकन तमिल्स का जो सेपरेट नेशन सेपरेट स्टेट बनाना चाहते थे उसको हमने स-, तमिल ईलम बोल दिया। अब इनकी डिमांड थी कि इन्हें अलग से नेशन चाहिए, मतलब एक पार्टीशन हो रहा है। सोच के देखो बात इतनी ज्यादा आगे बढ़ गई है कि यहाँ पे पार्टीशन होने वाला है। और यहाँ पे क्या होता है, एक सिचुएशन आ जाती है गृह युद्ध की, ठीक है ना, and eastern part of the, यहाँ पे नदर्न और ईस्टर्न पार्ट, क्योंकि नदर्न और ईस्टर्न पार्ट में श्रीलंकन तमिल ज्यादा थे तो यहाँ पर जो है एक सेपरेट नेशन की जो है मांग करते हैं और यहाँ पे क्या होता है, सिविल वॉर छिड़ जाता है, ठीक है। सो दैट, uh, यहाँ पे क्या हुआ, the distrust between the two communities turn into the widespread conflict and it soon turn into a civil war. और यहाँ पर हजारों लाखों लोग जो है मारे जाते हैं, है ना। तो यहाँ पे ये सारी चीजें, यहाँ पे क्या होता है बेसिकली बहुत ज्यादा मारधाड़ होती है भाई, लोग बहुत मरते हैं, फै-, अ, लोग जो है यहाँ पर, अ, उनको फोर्स किया जाता है, जैसे जो माइनॉरिटीज जो होते हैं, तमिल जो होते हैं, इन्हें फोर्स किया जाता है अपनी कंट्री को छोड़ के बाहर चले जाओ, तो ये सब जो है होने लगता है, है ना। <clears throat> तो यहाँ पे देखो, हाँ अब बात कर लेते हैं बेल्जियम की, है ना। बेल्जियम की बात करें तो बेल्जियम के जो लीडर्स थे, बेल्जियम है ना, Belgian leaders, Belgium, uh, Belgium leaders took a different path. अब यहाँ पर बेल्जियम ने क्या किया भाई, जो श्रीलंकन, श्रीलंकन ने नहीं किया था, बेल्जियम ने जो है यहाँ पर स्टेप्स उठाए। इन्होंने मेक श्योर किया कि इन दोनों कम्युनिटीज, कम्युनिटीज के बीच में जो है कॉन्फ्लिक्ट ना आए, टेंशन ना आए। तो इन्होंने कौन कौन से स्टेप्स लिए उसकी बात कर लेते हैं। <clears throat> इन्होंने क्या किया, इन्होंने बिटवीन नाइनटीन सेवेंटीज और 1993 से यहाँ पर उन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को जो है चार बार अमेंड किया। अब आप कहोगे सर कॉन्स्टिट्यूशन को चार बार अमेंड क्यों किया? इसीलिए ही किया कि यहाँ पे जो भी पॉलिसीज वगैरह बनाए जा रहे हैं, जो भी रूल्स रेगुलेशन बनाए जा रहे हैं, वो ऐसे बनाए जाए कि यहाँ पर दोनों कम्युनिटीज जो है, है ना, इनके राइट्स को ध्यान में रखा जाए, पार्शियलिटी किसी के साथ ना हो। इसलिए जो यहाँ पर इनकी गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ने चार बारी जो है अमेंड किया। पहली बार अमेंड किया, फिर कुछ रह गया होगा, फिर दूसरी बार अमेंड किया, फिर कुछ रह गया होगा, तीसरी बार, फिर चौथी बार, तो ऐसे करके चार बारी जो है इनकी गवर्नमेंट ने, अ, इसको, अ, क्या किया भाई, अमेंड किया, ताकि कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो इनके बीच में। So to work out an arrangement that would be enable the everyone to live together within the same country. मतलब क्यों किया ये सब, क्योंकि सब जो है मिलजुल कर जो है एक ही देश में रहे, ठीक है। अब क्या हुआ भाई, हाँ तो यहाँ पे कुछ एलिमेंट है बेल्जियम मॉडल के, बेल्जियम बेल्जियम ही ठीक है, बेल्जियम मॉडल के कुछ मॉडल्स क्या है भाई, तो देखो constitution prescribes that the number of Dutch and French speaking ministers shall be equal in the central government. अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। सेंट्रल में सेंट्रल गवर्नमेंट होगी, स्टेट में स्टेट गवर्नमेंट होगी, और यही नहीं रुके ये लोग, इन्होंने एक कम्युनिटी गवर्नमेंट भी बनाई और इन्होंने एक जो उनकी कैपिटल जो थी ना, जहां पर फ्रेंच स्पीकिंग ज्यादा थे और डच स्पीकिंग कम थे, तो वहां पर भी एक सेपरेट गवर्नमेंट बनाई। मतलब, मतलब इन्होंने इस लेवल पर जो है power sharing की चार लेवल्स पे, अपने इंडिया में फिर भी तीन लेवल्स पे है, इन्होंने चार लेवल्स पे इन्होंने एक अलग कम्युनिटी गवर्नमेंट भी बना दी।
है ना, और अपनी कैपिटल के लिए अलग गवर्नमेंट। तो यहाँ पे सुनो, constitution prescribes that the number of Dutch and French speaking minister shall be equal in central government. अगर हम सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें, we talk about central government, तो यहाँ पर Dutch speaking and French speaking जो मिनिस्टर होंगे शैल बी इक्वल होंगे, शैल बी इक्वल, है ना, बराबर होंगे सेंट्रल गवर्नमेंट में। Some special laws require the support of majority of members, uh, from each linguistic group. अब यहाँ पर इनकेस अगर, uh, कोई भी लॉ वगैरह आता है तो यहाँ पर मेजोरिटी चाहिए होगी लिंग्विस्टिक ग्रुप्स की, मेजोरिटी, है ना, तो वो भी कर दिया। तो support of the majority of members from each linguistic groups, thus no single community can make decision unilaterally. तो कोई भी एक जो सिंगल कम्युनिटी होगी ना, अपनी मन मर्जी से डिसीजन नहीं ली जाएगी, नहीं लेगी, सबके जो है वोट होंगे और जो, जो मेजोरिटी में होगी उसकी जो यहाँ पर बात सुनी जाएगी बेसिकली, ताकि कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो, ठीक है। और यहाँ पे देखो, many powers of the central government have been given to the state government. हाँ, यहाँ पे ये सबसे अच्छी बात क्या हुई कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो थी इसने कुछ पावर्स जो है, बहुत सारी जो पावर्स है वो स्टेट गवर्नमेंट को भी दी, है ना। और यहाँ पे देखो, many powers of the central government have been given to the two, uh, to state government of the two regions of country. जो दो रीजन्स थे ना, वैलोन और वैलोन था, the state government are not subordinate to the central government, और जो स्टेट गवर्नमेंट जो होगी ना वो सेंट्रल गवर्नमेंट के सबॉर्डिनेट नहीं होगी। तो यहाँ पे ये सारे जो स्टेप्स जो है लिए गए। अब सोचिए देखो यहाँ पर ये सारे जो स्टेप्स लिए गए, अगर आप मैप को थोड़ा देखोगे, फिर से आते हैं मैप पे, देखो फिर से आओ, आ, हाँ ये देखो, हाँ ये देखो, अगर आप ये देखोगे, है ना, देखो वैलोन था और एक फ्लेमिश रीजन था। अब यहाँ पे ये दो स्टेट्स है, है, है ना, और इनकी ये कैपिटल है। इन्होंने क्या किया भाई, इन्होंने बेसिकली जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी उसने अपनी सारी पावर्स दे दी, किसको, बहुत सारी, सारी नहीं मतलब बहुत सारी जो पावर्स है वो स्टेट गवर्नमेंट को दे दी। और यहाँ पे ये मेक श्योर किया कि भाई देखो यहाँ पर जो गवर्नमेंट होगी, सेंट्रल गवर्नमेंट होगी, वो इंटरफेयर नहीं करेगी स्टेट के बीच में। इन्होंने इनकी कैपिटल में एक अलग, ब्रुसेल्स में एक अलग कैपिटल, अलग गवर्नमेंट बनाई और इन्होंने कम्युनिटी गवर्नमेंट भी बनाई। तो ये सारी जो चीजें इन्होंने की, है ना। तो यहाँ पे अपनी अपनी कम्युनिटी जो होगी वो एक कम्युनिटी गवर्नमेंट को भी चुनेगी, जो, जो लाइक कोई भी कल्चरल से रिलेटेड जो भी चीजें होती है, जो भी मैटर्स होते हैं उन्हें रिजॉल्व करेगी। तो ये सारी जो चीजें उस टाइम पर हो रही थी। <clears throat> आगे बात करेंगे, हाँ, Brussels has a separate government, है ना, आगे ना, तो Brussels has a separate government in which the both communities have equal representation. दोनों कम्युनिटीज को जो है इक्वल रिप्रेजेंटेशन जो है यहाँ पे मिलेगी। The French speaking people accept equal representation in Brussels because the Dutch speaking community has the accepted equal representation in the central government. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे वही बात आ गई ना, देखो यहाँ पे सुनना, यहाँ पे ध्यान से, ये देखो, ये पूरा पढ़ो, देखो, है ना, यहाँ से स्टार्टिंग से फिर से पढ़ो। The French speaking population accepted equal representation in Brussels. जो फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन थी ना, आप देखो नंबर्स में क्या है भाई, नंबर्स में फ्रेंच ज्यादा थे, लेकिन फिर भी जो है यहाँ पर इक्वल रिप्रेजेंटेशन होगी, मतलब जो डच स्पीकिंग होंगे और जो फ्रेंच स्पीकिंग होंगे, ऑल्दो डच स्पीकिंग माइनॉरिटी में कैपिटल में, लेकिन फिर भी जो है दोनों की इक्वल रिप्रेजेंटेशन होगी। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जब भाई, जब यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट की हम बात करें, है ना, तो देखो यहाँ पर देखो, because the Dutch speaking community has accepted the equal representation central government. तो जब बात हुई थी सेंट्रल गवर्नमेंट की, पूरे देश की बात हुई थी, तो यहाँ पर जो डच स्पीकिंग पॉपुलेशन थी ना और जो कम्युनिटी थी, इसने एक्सेप्ट किया था कि हम सेंट्रल लेवल पर भी जो है इक्वल इक्वल रिप्रेजेंटेशन देंगे। तो इस वजह से यहाँ पर जो फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन थी इसको भी अग्री होना पड़ा कि भैया अगर सेंटर में हमें बराबर मिल रहा है तो हमें, हमें कैपिटल में भी जो है बराबर बराबर रिप्रेजेंटेशन देना चाहिए, है ना। ऐसा क्यों हो रहा था? ताकि इन दोनों के बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो, कोई टेंशन ना हो, ठीक है। तो ये सारी जो चीजें वो आती हैं। हाँ। तो the photograph here is the street of address in Belgium. You will notice that the place names and direction in the languages French and Dutch. अब आप देखोगे ना यहाँ पर फ्रेंच और डच, डच जो लैंग्वेजेस हैं इन दोनों में जो डायरेक्शन दे रहे हैं बेसिकली, है ना। तो आप देखोगे ये क्या, ये क्यों हो रहा है बेसिकली, ये दोनों जो, जो लैंग्वेजेस हैं उन्हें, अ, क्या किया जा रहा है बेसिकली, रिप्रेजेंट किया जा रहा है बेसिकली, है ना। तो ये सारी जो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। सो, <clears throat> हाँ, तो यहाँ पर थोड़ा सा देखते हैं। हाँ, अब यहाँ पे श्रीलंका की हम बात करें तो Sri Lanka shows us the contrasting example. It shows us that if a majority community wants to force its dominance over the others and refuse to share power, it can undermine the unity of the country, है ना। तो यहाँ पे, यहाँ पे, अ, आपको बेसिकली अगर हम बोलूं, अगर मैं बोलूं इन दोनों एग्जाम्पल से आपको पता क्या चला है बेल्जियम के और श्रीलंका के, तो यहाँ पे यही तो पता चला है कि अगर आप अपनी कंट्री में पावर्स को ठीक से डिवाइड नहीं कर रहे हो, सत्ता की साझेदारी ठीक से नहीं कर रहे हो, तो यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट हो सकते हैं। और यहाँ पे सबसे जो हमने फ्रेश एग्जाम्पल देखा वो देखा हमने श्रीलंका का, है ना। उन्होंने माइनॉरिटीज की डिमांड को इग्नोर किया और वहां पे क्या हो गया, वहां पे सिविल वॉर हो गया, गृह युद्ध हो गया वहां पर, है ना। और वही अगर उल्टी हम बात करें बेल्जियम की, तो बेल्जियम ने उस सिचुएशन को जो है रोक लिया, कंट्रोल कर लिया भाई, है ना। कंट्रोल कैसे किया उन्होंने भाई, ऐसे स्टेप्स लिए ताकि जो है दोनों कम्युनिटी जो है आपस में मिलकर रह सके, यूनिटी के साथ रह सके, ठीक है। तो ये देखो, <clears throat> अब यहाँ पे देखो, यहाँ पर एक, अ, जो टॉपिक है वो है why, why power sharing is desirable. और ये क्यों बोला जाता है like soul of the democracy, ऐसा बोला जाता है, soul of the democracy, backbone of the democracy, क्यों, ठीक है, डिजायरेबल क्यों? तो firstly power sharing is a good because it has to reduce the possibility of conflict between the social groups. Obviously बात है, है ना। जब मैं किसी, अ, एक स्टूडेंट को ज्यादा सपोर्ट कर रहा हूं, बाकी के तीन को नहीं कर रहा हूं, तो ऑब्वियसली बात है वो तीन जो होंगे वो एक से चढ़ेंगे, है ना, वो मुझसे भी चढ़ेंगे। तो यहाँ पर होगा क्या, बेसिकली कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे। अगर मैं च-, चारों को अच्छे से ट्रीट कर रहा हूं तो यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट होने के चांसेस रहेंगे ही नहीं। तो यहाँ पर जो डिफरेंट डिफरेंट जो सोशल ग्रुप्स होते हैं उनके बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट की पॉसिबिलिटी जो होती है वो बहुत हद तक कम हो जाती है, है ना। Since social conflicts often leads to the violence and political instability, power sharing is good way to ensure the stability of the political order. Obviously बात है, देखो यहाँ पर क्या होता है, जब, uh, काइंड ऑफ सोशल कॉन्फ्लिक्ट होता है and social conflict is directly related to the political conflict, है ना। तो यहाँ पे जो है, जो पॉ-, जो यहाँ पे वायलेंस होते हैं तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आ जाती है। जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आ जाती है तो ये कंट्री के लिए अच्छा नहीं होता, है ना। तो यहाँ पर अगर हम power sharing कर रहे हैं तो यहाँ पर ये कंट्री के पॉलिटिकल सिस्टम को भी जो है स्टेबल रखता है। So power sharing is the, uh, very spirit of democracy, है ना, आगे ना, तो very spirit of the kind of soul है यहाँ पे, स्पिरिट है यहाँ पे democracy. Uh, demo, uh, democratic rules involve sharing power with those affected by the affected by, uh, affected by its exercise and who have to live within the within its effects. People have a right to be consulted on the how they are to be governed. A legitimate government is one where citizens through the parts, uh, participation acquire stakes in the system. अब बेसिकली यहाँ पर एक लेजिटिमेट गवर्नमेंट कैसी होती है, जहां पर जो जो लोग हैं वहाँ के, वहाँ के जो आम नागरिक हैं, उनको भी काइंड ऑफ कुछ स्टेक्स मिलते हैं, उन्हें भी मौका मिलता है इस पावर में पार्टिसिपेट करने का। तो हमने क्या किया, जैसे if you talk about Indian government, Indian constitution के बारे में बात करें तो हमने हर जगह जो है हमने पावर को डिवाइड कर रखा है। आपने देखा होगा अभी जो बिल आया है 33% अभी तक जो सीट्स रिजर्व थी वुमेन के लिए वो सिर्फ लोकल लेवल पे थी। अब वो, अब देखोगे आप अभी वो राज्यसभा लोकसभा के जो चुनाव आएंगे, इलेक्शन आएंगे, उसमें भी जो एप्लीकेबल हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हम विमेन को भी बोल रहे हैं कि हाँ ये कहीं ना कहीं ये जो तबका है ये काफी पीछे रहा है, है ना, इन्हें हमने काफी एक्सप्लॉइट किया। बेसिकली हम विमेन की बात करें, दलित्स की बात करें, तो इनको जो है जो गवर्नमेंट है वो मेन स्ट्रीम सोसाइटी में लाना चाहती है, है ना। तो वो यहाँ पर स्टेप्स उठाए जा रहे हैं। जैसा आप देखोगे 33 पर, कुछ जो सीट्स होती हैं वो रिजर्व होती है किसके लिए, दलित्स के लिए। क्यों होती है? क्योंकि भाई गवर्नमेंट चाहती है, क्योंकि इनका कहीं ना कहीं एक्सप्लॉइटेशन हुआ है, एक्सप्लॉइट किया गया है इन्हें, और इनको जो है मेन स्ट्रीम सोसाइटी में जोड़ना बहुत जरूरी है। इसलिए तभी कोई देश जो है ना ठीक से चल सकता है ना। अगर आप एक, कोई एक ऐसा सेक्शन है जो पीछे रह गया तो उसको जो आगे बढ़ाने का काम सरकार कैसे करती है, रिजर्वेशन देके। तो यहाँ पे क्या हो रहा है बेसिकली, यहाँ पर हो ये रहा है कि एक ऐसे तबके का इंसान जिसे, जिसको बहुत एक्सप्लॉइट किया गया है, तो उसको एक ऐसी पोजीशन पे भेजा जाए जहां वो अपनी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर सके, है ना। तभी तो यहाँ पे क्या होता है, रिजर्वेशन का सीन रखा जाता है, गवर्नमेंट जॉब में भी रिजर्वेशन का सीन होता है। तो हमने तो बहुत अंदर तक जो है पावर को डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है। हमारे इंडियन डेमोक्रेसी में किसी के पास भी इतनी ताकत नहीं है जो अपनी ताकत का एक मिसयूज कर सके। डेमोक्रेसी कुछ ऐसी डिजाइन की गई ना हमारे इंडिया में, वो सब पे, सब पे जो है चेक एंड बैलेंस रखती है सबके पास, है ना। कोई अपनी ताकत का जो है, सरकार भी अपनी ताकत को जो एक्सेस इस्तेमाल नहीं कर सकती, कोई ना कोई बीच में कूद, कूद जाता है। मतलब कोई अप, अप, अपनी पावर्स का जो गलत इस्तेमाल नहीं कर सकता, क्योंकि यहां पर पावर्स को किसी एक के हाथ में दिया ही नहीं गया है, सबके हाथ में दिया गया है। तो I hope आपको मेरा जो पॉइंट था वो क्लियर हो गए होंगे, है ना। अब यहाँ पे फॉर्म ऑफ power sharing की बात कर लेते हैं, आखिरी टॉपिक है हमारा, उसके बाद चैप्टर फिनिश हो जाएगा। So for a long time it, it was believed that the power of the government must reside in one person or group of person located at one place. तो बहुत टाइम तक ऐसा लगा कि भाई जो गवर्नमेंट की पावर है ना, सरकार की पावर, वो सिर्फ एक के हाथ में रहनी चाहिए, है ना। फिर क्या हुआ भाई, it was felt that if the power to decide, uh, decide is dispersed, it would not be possible to take quick decisions and to enforce them. But uh, these notions have changed with the emergence of the democracy. अब बेसिकली बोला गया कि देखो ऐसा हुआ क्यों, ऐसा बोलते थे कि अगर पावर uh, सबके हाथ में दिया है तो यहाँ पर डिसीजन मेकिंग में थोड़ा सा देरी होती है, है ना। लेकिन जैसे जैसे यहाँ पे जो डेमोक्रेसी के नोशंस जैसे जैसे बढ़ते गए तो वैसे वैसे हमें रियलाइज हुआ कि हम अगर पावर किसी एक के हाथ में दे रहे हैं ना, वो एक राइट वे नहीं है किसी भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को चलाने का, है ना। The one basic principle of the democracy is that the people are source of the all the political power. मतलब वहां पर डेमोक्रेसी का मतलब ही यही होता है यार power sharing से, कि जो लोग हैं वहां के वो एक सोर्स है पॉलिटिकल पावर का, है ना। तभी तो हम क्या करते हैं, तभी तो हम ज्यादा से ज्यादा चाहते हैं कि डेमोक्रेसी में ज्यादा से ज्यादा जो लोग हैं वो पार्टिसिपेट करें, ठीक है। तो power is shared among the different organs of the government such as legislature, executive and judiciary. तो उसको हम क्या बोल लेते हैं, इसको हम बोल लेते हैं जब सेम लेवल पर जो है हम पावर्स को डिवाइड कर रहे हैं सेम लेवल पर, इसे हम बोलते हैं horizontal distribution of power, legislature, executive and judiciary.
है ना। इसमें क्या होता है, लेजिस्लेचर का काम क्या होता है, लेजिस्लेचर का काम होता है लॉज को बनाना, है ना। अब जब लॉज बना रही है तो एग्जीक्यूटिव लॉज को इंप्लीमेंट करवाना, तो जो बीजेपी की गवर्नमेंट जो है, जो है नरेंद्र मोदी है, वो किसका पार्ट है, इनकी जो cabinet minister, they all the part of, they all are the part of executive. Judiciary, तो भाई हमारे देश में जो एपेक्स कोर्ट जो है, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, है ना, फिर आप थोड़ा सा नीचे आओगे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, तो इन केस अगर ये जो लॉज बनाए हैं इंप्लीमेंट हो रहे हैं, इनको ठीक से कोई इंप्लीमेंट नहीं कर रहा, कोई भी रूल्स रेगुलेशंस को तोड़ रहा है, है ना, तो यहाँ पर जो है यहाँ पर जुडिशरी आ जाती है। जुडिशरी के और भी बहुत सारे काम होते हैं, टाइम टू टाइम बताते रहना कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब क्या है, लॉज का मतलब क्या है, है ना। Let us call the horizontal distribution of power. तो इसको हम क्या बोलते हैं, horizontal distribution of power, because it allow the different organs of the government placed at the same level. मतलब अलग-अलग ऑर्गन्स हैं ये, है ना, और एक सेम लेवल पे है, है ना, और सबके अपने अलग-अलग फंक्शन है, कोई किसी के बीच में जो है इंटरफेयर नहीं करता, सब एक दूसरे पे चेक एंड बैलेंस रखते हैं at the same level to exercise different powers. मतलब सेम लेवल पर एक अलग-अलग पावर्स को जो है एक्सरसाइज कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर, uh, such a separation ensure that the none of the organs are exercise unlimited powers. मतलब ये क्या चीज को इंश्योर करती है, कोई भी ऑर्गन जो है अपनी अनलिमिटेड पावर्स को यूज नहीं कर सकता। इनकेस अगर, uh, एग्जीक्यूटिव कुछ गलत करती है तो भाई सुप्रीम कोर्ट है, हमारे देश में कोर्ट्स को बहुत ज्यादा ताकत दी गई है, जुडिशरी बहुत स्ट्रॉन्ग है हमारी कंट्री में। तो आपने देखा होगा कभी कभी सुप्रीम कोर्ट जो होती है वो फटकार लगाती है गवर्नमेंट को कि आपने गलत किया, है ना, टाइम टू टाइम चेक भी करती रहती है कि कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर को तो चेंज नहीं कर रही सरकार कहीं। तो ये सारी चीजें जो है आप देखने को मिलती रहती है। So this result in the balance of power among the various institution. तो यहाँ पे क्या होता है, काइंड ऑफ एक बैलेंस रहता है ना, चेक एंड बैलेंस रखते हैं, तो एक बैलेंस रहता है सबके बीच में, कोई अपने पावर का जो है एक्सेस यूज नहीं कर सकता, है ना। In a democracy even though the ministers and government officials exercise powers, they are responsible to the parliament और स्टेट। हाँ, दूसरी तरफ अभी अब तो मैंने जुडिशरी की बात की है, लेकिन if I if you talk about the ruling government जो एग्जीक्यूटिव का पार्ट है, तो यहाँ पर ये किसको आंसरेबल होती है, तो पार्लियामेंट को, है ना। और पार्लियामेंट किसका पार्ट होता है, तो पार्लियामेंट जो है वो तो लेजिस्लेचर का पार्ट है ना। पार्लियामेंट में ही तो भाई ऐसा थोड़ा ना कि पार्लियामेंट में सिर्फ रूलिंग गवर्नमेंट होती है, वहां पर तो जो मिनिस्टर्स ने सीट जीती होती है, मतलब जैसे 545 सीट्स है, है ना, 545 सीट्स है हमारे लोकसभा में, 300 है किसकी, 300 है बीजेपी की जिसकी मेजोरिटी है, लेकिन भाई बाकी की बची 245 किसकी है, <clears throat> वो तो भाई दूसरी सीट्स है ना, वो तो दूसरे लोगों की है ना, इसमें एंग्लो इंडियन की हटा दो 243 बचेंगे, है ना। तो यहाँ पर ये तो दूसरे पार्टीज के ना, तो इन दोनों को मिला के तो पार्लियामेंट बनती है ना। तो पार्लियामेंट को जो सरकार जो होती है उसको जवाब भी देना पड़ता है पार्लियामेंट को, आंसरेबल होती है पार्लियामेंट, है ना। Our government is answerable to parliament. और पार्लियामेंट में तो सब ऑपोजिशन के लीडर्स भी होते हैं, वो भी आ जाते हैं, क्रिटिसाइज भी करते हैं गवर्नमेंट को। तो ये यहाँ पर क्या होता है, चेक एंड बैलेंस रहता है। सिमिलरली ऑल दो, हाँ जजेस की हमने बात कर ली है, जजेस appointed by the executive, they can check the functioning of the executive और लॉज मेड बाय द लेजिस्लेचर। तो भाई जो भी लॉज, अगर कोई लेजिस्लेचर ने लॉ बनाया है, <coughs> एग्जीक्यूटिव ने कुछ फंक्शन किया है, तो उस पर चेक भी रखती है। This arrange is called the system of check and balance. तो इस पूरे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, मतलब तीनों एक दूसरे पे चेक एंड बैलेंस रखते हैं, तो this system is called check and balance, है ना। तो चेक, अब आप बोलोगे सर जुडिशरी में क्या होता है, जुडिशरी में जज कुछ गलत नहीं कर सकता, तो भाई जज कुछ गलत कर सकता है, उसका भी एक अलग प्रोसीजर होता है। एक पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट में पूरे एक रेजोल्यूशन पास होता है, स्पेशल मेजोरिटी से रेजोल्यूशन पास होता है, उसके बाद ही आप जो है जज को रिमूव कर सकते हो, लेकिन उसकी ताकत किसके हाथ में है, पार्लियामेंट के हाथ में। तो चेक एंड बैलेंस है।
ठीक है। अब हम बात करें एट डिफरेंट, हाँ, अब यहाँ पर power can be shared among the different level और generally government for the entire country, government at the provincial और रीजनल। अब यहाँ पे किसकी बात हो रही है, एक अलग अलग लेवल पे, इसको हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर। यहाँ पर हम गवर्नमेंट को अलग अलग लेवल्स पे डिवाइड करते हैं, है ना। स्टेट में स्टेट गवर्नमेंट, क्योंकि अलग अलग हमारे देश में अलग अलग स्टेट्स हैं, तो उसमें स्टेट गवर्नमेंट है ना, फिर सेंटर में सेंट्रल गवर्नमेंट, लोकल में लोकल गवर्नमेंट, है ना। अब देखो इस सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो पूरे देश में अंदर घुस घुस के थोड़ा ना काम करवाएगी। अब जैसे आपके सामने सड़क टूट जाती है तो आप सीधा नरेंद्र मोदी के पास जाओगे क्या, है ना। आपकी अगर सड़क खराब हो जाती है तो आप सीधे योगी जी के पास जाओगे अगर आप यूपी से हो तो, है ना। तो आपके वार्ड में कोई मेंबर जीता होगा चुनाव, तो ये लोकल गवर्नमेंट के, लोकल जो गवर्नमेंट होती है उसके चुनाव में, म्यूनिसिपैलिटी वगैरह के जो इलेक्शन होते हैं उसमें, तो आप उससे बोलोगे ना जो आपके वार्ड से जीता हुआ है। तो यहाँ पे power sharing कितनी जरूरी है देख रहे हो ना आप, थोड़ा सा अगर ऑब्जर्व करोगे तो, है ना। तो यहाँ पर अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट लेवल पर भी जो हम गवर्नमेंट को जो है डिवाइड करते हैं, इसे हम बोलते हैं वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर, है ना। In India we refer it as a central और यूनियन गवर्नमेंट। तो बेसिकली यहाँ पर आ, किसकी बात हो रही है, यहाँ पर बात हो रही है वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर की। The government at the provincial और regional level are called at different names in the different countries. In India it is called state government, provincial government भी बोलते हैं जो स्टेट्स की होती है। This system is not followed in the all countries. There are many countries where there, uh, uh, are no provincial or state government. बहुत सारी ऐसी कंट्री यहाँ पर सिर्फ एक गवर्नमेंट होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट नहीं होती, है ना। लेकिन वो एक सही फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी नहीं होती। But in those countries like, uh, uh, us where there are different levels of government, the constitution clearly lays down the powers of the different level of government. This is what they, uh, did in Belgium but was refused in Sri Lanka. This is called federal division of power. अब इसको ही क्या बोल देते हैं, जो हमारा वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है, इसको हम एक नाम और देते हैं, इसे हम बोलते हैं फेडरल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर। इसमें हम अलग अलग लेवल्स पर जो डिवाइड कर रहे होते हैं, यहाँ पे सेंट्रलाइजेशन नहीं होता, यहाँ पे डिसेंट्रलाइजेशन होता है, है ना। यहाँ पर हम, यहाँ पे होता है क्या, गवर्नमेंट जो होती है वो, अ, क्लियरली डिफाइन करती है कि सेंट्रल के पास कितनी ताकत है, स्टेट के पास कितनी ताकत है, लोकल के पास कितनी ताकत है। तो ये क्या हो जाता है बेसिकली यहाँ पर federal distribution of power, federalism बोलते हैं इस कॉन्सेप्ट को, है ना। The same principle can be extended to the level of government lower than the state government such as municipality and panchayat. तो it, it they are talking about local government, तो लोकल गवर्नमेंट भी है बेसिकली, है ना। Let us division of the power involve, uh, involving the higher and lower level of the government, vertical distribution of power. तो यहाँ पर बेसिकली क्या है, अलग अलग पावर है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट सबसे पावरफुल है। अपनी इंडिया की हम बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट को थोड़ी ज्यादा पावर्स मिली है। तो यहाँ पर हम अलग अलग लेवल्स की बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, फिर लोकल गवर्नमेंट। तो उसको हमने क्या बोल दिया, ये अलग अलग लेवल्स पे हुई है, तो यहाँ पर इसे हमने वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर बोल दिया, ठीक है ना। Powers may be also be shared among the different social group such as the, uh, religion and linguistic groups. Community government in the Belgium is a good example of the arrangement. तो देखो हमारे यहाँ पे कोई कम्युनिटी गवर्नमेंट नहीं है इंडिया में, लेकिन फिर बहुत सारी जगह पे होती है।
अभी एग्जांपल देखा हमने कम्युनिटी गवर्नमेंट का, कहाँ पे, बेल्जियम में। तो यहाँ पर हम जो पावर है वो ना सिर्फ हम अलग अलग लेवल्स पे, सेम लेवल्स पे अलग अलग कम्युनिटीज और जो लिंग्विस्टिक ग्रुप्स हैं उनमें भी जो है डिवाइड कर सकते हैं। लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं होता है। In some countries there are constitution and legal arrangement whereby socially weakened section and women are represented in the legislature and administration. ये तो इंडिया में देखने को मिलेगा, 33% लोकल लेवल पर है। और अब जो ये जो बिल है पास हो गया है तो अभी आपको राज्यसभा लोकसभा में भी जो है 33% जो है मेजोरिटी वुमेन की मिलेगी, है ना। तो यहाँ पर रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो होती हैं, रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसीज, तो यहाँ पर जो दलित वगैरह होते हैं, जो विमेन होती है, उनके लिए कुछ सीटें रिजर्व होती हैं। तो ये भी तो काइंड ऑफ एक एक्सटेंशन हो गया ना power sharing का। तो ये भी तो काइंड ऑफ एक फॉर्म ऑफ power sharing है ना। तो बहुत तरह की जो है हमारे, हमारे देश में जो है power sharing होती है, ठीक है। <clears throat> ठीक है, तो power sharing arrange can, uh, arrangement can be also be seen in the way of political parties, pressure groups and movement control and और influence those in power. In a democracy the citizens must have, have a freedom to choose among the various, uh, contenders of the, for the power. अब बेसिकली ये भी काइंड ऑफ एक क्या है, पावर डिस्ट्रीब्यूशन है। यहाँ पर आपने देखा होगा बहुत सारे जो, uh, क्रिटिसाइजिंग ग्रुप जो होते हैं ना, प्रेशर ग्रुप जिन्हें बोलते हैं, जो सरकार पर प्रेशर डालते हैं, कोई भी सरकार गलत कर रही होती है तो आपने देखा होगा जो ऑपोजिशन के जो लीडर्स होते हैं वो भी सरकार को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज करते हैं। तो ये भी क्या है काइंड ऑफ, ये भी एक, एक अरेंजमेंट ही तो है power sharing का, है ना। जो लोग होते हैं वो अपने लीडर को जो है चूज कर सकते हैं हर पाँच साल बाद, उसे चेंज भी कर सकते हैं। तो ये भी तो काइंड ऑफ एक power sharing है ना, हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं कहीं ना कहीं पॉलिटिकल सिस्टम में। In con-, uh, contemporary democracy, the, this takes the form of competition among the different party. Such competition ensure that the power does not remain in one hand. तो भाई यहाँ पर जब ये होता है कि भाई सबको मौका मिल रहा है कि पार्टिसिपेट करोगी, तो यहाँ पे क्या होता है, कंपटीशन होता है। और जब कंपटीशन होता है, जब हेल्दी कंपटीशन होता है, तो यहाँ पर हर पार्टी कोशिश करेगी कि वो अच्छा काम करवाए, है ना। और ये भी इंश्योर करती है कि पावर जो है एक के हाथ में नहीं रहनी चाहिए। So in long run power is shared among the different political parties that the represent the different ideologies and social groups. तो भाई हम बात करें कि अगर लंबे समय की हम बात करें तो भाई एक जो पार्टी होती है वो अलग, एक जो मतलब यहाँ पर पावर की बात हो रही है बेसिकली, तो वहां पर देखो क्या लिखा हुआ है, in the long run power is shared among the different political parties that represent different ideologies. तो जो पावर्स होती है ना, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज को रिप्रेजेंट करती है, और अलग अलग जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं वो अलग अलग आइडियोलॉजीज को डिपेंड, आप अलग अलग आइडियोलॉजीज को जो है यहाँ पर आप बोल सकते हो रिप्रेजेंट करती हैं। जैसे हर, हर पार्टी की जो है अलग अलग आइडियोलॉजीज होती हैं, हर पार्टी की। बीजेपी की कोई अलग आइडियोलॉजी है, आपकी अलग विचारधारा है, और कोई एक पर्टिकुलर जो सेक्शन होता है वो इस, उस आइडियोलॉजी से जो है जुड़ा होता है, सपोर्ट करता है, ठीक है ना। तो ये सारी जो चीजें होती हैं। Some, uh, sometimes, uh, this kind of sharing can be direct when two or more parties form an alliance. तो यहाँ पर क्या होता है, कभी-कभी क्या होता है, ये यहाँ पे जो शेयरिंग होती है ना वो डायरेक्ट हो जाती है। क्यों? कभी-कभी आपने देखा होगा अलायंस हो जाते हैं। अभी जैसा आपने देखा होगा इंडिया नाम का अलायंस बना है, I N D I A, सारी टीम, सारी जो पार्टीज है वो, uh, किसके अगेंस्ट हो गई है, बीजेपी के अगेंस्ट। तो इन्होंने अपने जो सारी आइडियोलॉजीज है उनको कंबाइन करके जो यहाँ पर अलायंस करने की जो यहाँ पर कोशिश की है बेसिकली, है ना, अलायंस किया है, गठबंधन जैसे हम हिंदी में बोलते हैं। तो ये भी होता है भाई।
तो when two or more parties form an alliance to contest election, if uh, their alliance is elected, they form a coalition government and thus sharing power. तो बेसिकली यहाँ पे क्या होता है, जब अलायंस जब मिलके कोई गवर्नमेंट बनाता है उसे कोalition गवर्नमेंट बोलते हैं, गठबंधन की सरकार, ठीक है। तो ये भी होता है एक form of power sharing. So in a democracy find the interest group such as those of traders, businessmen, industrialist, farmers and industrial workers. They also will have a share in governmental powers, either through the participation in governmental committee or bringing influence of the decision making process. तो बेसिकली आपने देखा होगा बहुत सारी कमेटीज होती हैं गवर्नमेंट की, है ना, जो पर्टिकुलर किसी लाइन के लिए होती हैं, जैसे ट्रेडर्स की हो गई, है ना, फार्मर्स की हो गई, बिजनेसमैन की हो गई। तो उसमें बड़े बड़े जो लोग होते हैं जो फार्मर्स को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, जो बिजनेसमैन को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, जो इंडस्ट्रियलिस्ट को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, वो इन कमेटीज का हिस्सा होते हैं और गवर्नमेंट इनकी सलाह भी लेती है। तो वो भी काइंड ऑफ क्या है, ये भी काइंड ऑफ एक power sharing है। तो if we talk about India, तो इंडिया में जो बहुत डीप में जो हमने क्या किया है, हमने बहुत डीप में जो है power sharing कर रखी है और ये बहुत अच्छी चीज है बेसिकली, है ना। यहाँ पर हर किसी को जो है पार्टिसिपेट करने का मौका मिल रहा है, आगे जाने का जो है मौका मिल रहा है। तो power sharing is a very important in a democratic nation, ठीक है। चलिए, तो इसी के साथ जो हमारा एक चैप्टर था ये फिनिश हो गया है। I hope आपको सारी जो चीजें हैं वो क्लियर हो गई होंगी। अब हम मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।